india में पुरुषों के कपड़ों की इंडस्ट्री बहुत तेजी से बड़ी हो रही है। ऐसा अनुमान है कि 2028 तक यह तैंतीस हजार करोड़ की बन जाएगी। हिंदुस्तान के आबादी के कारण इसकी मार्केट भी काफी बड़ी बन चुकी है। कपड़ों के Business में बहुत अपॉर्चुनिटी है। आप पुरुषों कपड़ों की दुकान शुरू कर सकते हैं। इसके अंदर बहुत सारे अलग-अलग टाइप्स के बिजनेसेस आप कर सकते हो। आप स्पेशलाइज्ड कपड़ों की दुकान भी शुरू कर सकते हो, जैसे कि सिर्फ टी शर्ट की दुकान या सिर्फ जीन्स की दुकान। आजकल स्पेशलाइज्ड दुकानें बहुत चल रही हैं। आपको अच्छे क्वालिटी के कपड़े अपनी दुकान में रखने हैं। दुकान की मार्केटिंग भी अच्छी तरह से करनी होगी। आप अलग-अलग त्योहारों पर अलग-अलग ऑफर्स दे सकते हैं। सिर्फ दुकान शुरू करके गल्ले पर बैठकर काम नहीं बनेगा। आपको मार्केट में क्या जरूरत है, क्या नया ट्रेंड, इसके बारे में निरंतर रिसर्च करना होगा। आपके स्पर्धक क्या कर रहे हैं, इसके ऊपर भी हमेशा नजर रखनी होगी। अगर आप बिल्कुल सोच समझकर दुकान चलाते हो तो आपकी दुकान जरूर कामयाब होगी।